तहसीन पूनावाला जी, इस सवाल का जवाब तो आप ही दे पाएंगे कि डिस्टिंक्शन लेकर पास हो गई मोदी सरकार, उसके बावजूद आप लोग कह रहे हैं कि देखिए बहुत बुरी हार हो गई, हमने हरा दिया, संविधान जीत गया, लोकतंत्र जीत गया। सरकार तो ये बना ही रहे हैं, इससे तो कोई डिनाई कर नहीं सकता।
प्राची जी, अव्वल तो आपके शो में मुझे शिरकत करने का मौका मिला, इसलिए मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। और शुरुआत में शहजाद को, बीजेपी के सभी समर्थकों को, जो भी आपके दर्शक हैं जिन्होंने बीजेपी को वोट किया, उनको बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। हमारी जो भी पॉलिटिकल डिफरेंसेस हो, देश आगे होना चाहिए सबसे ज़्यादा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि बीजेपी अच्छी सरकार दे पाएगी। लेकिन बात क्या है प्राची जी, आप भी जानते हो, शहजाद भी जानता है, जितने भी लोग इस शो को देख रहे हैं कि जो नंबर्स है, नंबर्स को नंबर के तौर पर नहीं, पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट में देखना चाहिए। राहुल गांधी ने कभी ये नहीं कहा पार्लियामेंट में खड़े होते, मैं अकेला सब पे भारी, मैं अकेला सब पे भारी। उसने ये नहीं कहा राहुल की गारंटी। ये सा, ये सारी बातें माननीय प्रधानमंत्री जी ने की और आज माननीय प्रधानमंत्री जी की जो गारंटी है वो रिजेक्ट हो चुकी है। दूसरी बात, माननीय प्रधानमंत्री ने कहा था जब भी इसके पहले जब भी होती थी मोदी सरकार, आज ये हो गए, इसकी तब्दीली हो गई एनडीए सरकार। मैं आपके साथ लगातार शो पे आता था, लगातार हमें मजा, हमारा मजाक उड़ाया जाता था, कहते थे इंडिया अलायंस, इंडिया अलायंस। हमने हमेशा अलायंस में बात की, कभी ये नहीं कहा कांग्रेस अलायंस की बात की। ये अकेले कहते थे मोदी सरकार, मोदी सरकार दोबारा आ रही। आज मोदी सरकार नहीं, एनडीए सरकार आ रही। स्वयं से मोदी जी बहुमत नहीं ला पाए, तो ये उनका फेलियर है।
अच्छा, आ रही है यानी एनडीए सरकार, मान रहे हैं आप?
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ये राष्ट्रपति का, राष्ट्रपति का कर्तव्य है कि सबसे ज्यादा प्री पोल अलायंस जो है एनडीए और सबसे बड़ी राष्ट्रीय दल जो बनी है बीजेपी को बुलाना है, चांस ही नहीं है।
फिर उन बयानों का क्या मतलब निकालूं तहसीन पूनावाला जी, जो कांग्रेस के नेता दे रहे हैं, जो बाकी आपके अलायंस के पार्टनर्स दे रहे हैं, बात कर रहे हैं नीतीश कुमार की, बात कर रहे हैं चंद्रबाबू नायडू की, उसका क्या मतलब निकालूं?
अगर उन्होंने रिजेक्ट कर दिया तो जी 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 वो इस कॉन्टेक्स्ट में, जी वो इस कॉन्टेक्स्ट में कि माननीय राष्ट्रपति ने अगर मोदी जी को बुलाया, कहा कि आप सरकार बनाए भाजपा को, एनडीए को, हाँ। लेकिन एनडीए के पास अगर बहुमत नहीं है और भाजपा नहीं जुटा पाई तो फिर विपक्ष को बुलाना उनका कर्तव्य है। तो ये पॉलिटिकल अलाइनमेंट चल रहा है अगर ये नहीं होता है। लेकिन राष्ट्रपति किसको बुलाने वाली है? वो तो वो माननीय राष्ट्रपति तो पहले मोदी जी को और भाजपा को ही बुलाने वाली है, तो हम भी जानते हैं ये उनका कर्तव्य है।
ठीक, आ रही मैं शहजाद के पास एक मिनट।
मैं एक चीज कहते अपनी बात समाप्त करना चाहता हूँ क्योंकि रह गई थी बात आपने बीच में कहा।
हाँ।
देखिए, आज देश एक सांस ले रहा है कि जो डिसीजंस हो रहे थे, चार घंटे के अंदर नोटबंदी, सैकड़ों लोगों की मृत्यु हो गई, चार घंटे के अंदर लॉकडाउन, हजारों लोगों को परेशानी हुई, ये दोबारा से इस देश में नहीं होगा। इसलिए हम कह रहे हैं लोकतंत्र और संविधान जीत गया। मैं ये नहीं कह रहा कि मोदी जी का उपदेश गलत था।